C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की सामाजिक विज्ञान की पाठ्य पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन एक। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय छह, जिसका शीर्षक है गाँव का Prashasan, पृष्ठ सत्तावन से पृष्ठ चौसठ तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय छह, गाँव का Prashasan, पृष्ठ सत्तावन। भारत में छह लाख से अधिक गाँव हैं। उनकी पानी, Bijali, सड़क आदि की जरूरतों को पूरा करना कोई आसान काम नहीं है। इसके अलावा Zameen के दस्तावेजों का Rakhrakhav करना पड़ता है और आपसी विवादों को भी निपटाने की जरूरत पड़ती है। इन सब की व्यवस्था के लिए गाँव का प्रशासनिक ढांचा होता है। इस पाठ में हम दो ग्रामीण प्रशासनिक अधिकारियों के काम के बारे में थोड़े विस्तार से पढ़ेंगे। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें ग्रामीण परिवेश में रहने वाले दो व्यक्तियों के बीच आपसी वाद विवाद हो रहा है। गाँव में झगड़ा। मोहन एक किसान है। उसके परिवार के पास थोड़ी सी खेतीहर Zameen है, जिस पर वो कई सालों से खेती कर रहा है। उसके खेत से लगा हुआ ही रघु का खेत है। दोनों के खेत एक छोटी सी मेड़ से अलग होते हैं। एक सुबह मोहन ने देखा कि रघु ने मेड़ को थोड़ा आगे बढ़ा लिया था। ऐसा करके उसने मोहन की कुछ Zameen अपने खेत में मिला ली और अपने खेत का आकार बढ़ा लिया। मोहन को बहुत गुस्सा आया, मगर वो थोड़ा डरा हुआ भी था। रघु के परिवार के पास बहुत Zameen थी और इसके अलावा उसके ताऊ गाँव के सरपंच थे। फिर भी मोहन ने हिम्मत जुटाई और रघु के घर पहुँच गया। दोनों के बीच कहा सुनी हुई। रघु ने तो मानने से ही इनकार कर दिया कि उसने मेड़ को आगे बढ़ाया था। थोड़ी ही देर में झगड़ा शुरू हो गया। रघु ने अपने एक मजदूर को बुला लिया। दोनों मिलकर मोहन पर चिल्ला रहे थे। फिर उन्होंने मोहन को मारना शुरू कर दिया। हो हल्ला सुनकर पड़ोसी बाहर आ गए। उन्होंने देखा कि मोहन की पिटाई हो रही है। बीच बचाव करके उन्होंने मोहन को बचाया। मोहन को सिर पर और हाथ में बहुत चोट आई थी।
एक पड़ोसी ने उसकी मरहम पट्टी की। मोहन के एक दोस्त ने, जो गाँव के डाकघर में काम करता था, सुझाव दिया कि उन्हें स्थानीय Police थाने जाकर रपट लिखवानी चाहिए, जबकि कुछ लोग इसके खिलाफ थे। उनको लग रहा था कि बहुत सारा पैसा बर्बाद हो जाएगा और नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। पृष्ठ अट्ठावन। कुछ लोगों ने कहा कि रघु के परिवार वाले तो पहले ही Police थाने पहुँच चुके होंगे। काफ़ी विचार विमर्श के बाद अंततः ये तय हुआ कि जिन पड़ोसियों की आँखों के सामने ये घटना हुई थी, मोहन उनको लेकर Police थाने जाएगा। Police थाने का क्षेत्र। थाने के रास्ते में एक पड़ोसी ने पूछा, क्यों ना हम थोड़ा और पैसा खर्च करके शहर के बड़े थाने चलें? मोहन ने समझाया कि बात पैसे की नहीं है। हम इसी थाने में अपना मामला दर्ज करवा सकते हैं क्योंकि हमारा गाँव इसी के कार्य क्षेत्र में आता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर पीले रंग के एक बक्से में Police थाने के कार्य क्षेत्र के बारे में जानकारी दी गई है। हर Police थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है, जो उसके नियंत्रण में रहता है। लोग उस क्षेत्र में हुई चोरी, दुर्घटना, मारपीट, झगड़े आदि की रपट उसी थाने में लिखवा सकते हैं। ये यहाँ के थानेदार की ज़िम्मेदारी होती है कि वो लोगों से घटना के बारे में पूछताछ करे, जाँच पड़ताल करे और अपने क्षेत्र के अंदर के मामलों पर कार्रवाई करे। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें थाने का दृश्य है। टेबल पर एक Police अधिकारी बैठा, एक रपट लिख रहा है, जबकि उसके सामने खड़ा एक व्यक्ति अपनी शिकायत सुना रहा है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर आपके घर में चोरी हो जाती है तो आप किस थाने में जाकर अपनी शिकायत दर्ज करवाएँगी? मोहन और रघु के बीच में किस बात को लेकर विवाद हुआ था?
मोहन को रघु से झगड़ा करने में डर क्यों लग रहा था? कुछ लोगों ने कहा कि मोहन को Police थाने में मामला दर्ज करवाना चाहिए, जबकि कुछ ने ऐसा करने से मना किया। लोगों ने अपनी राय के लिए क्या तर्क दिए? Police थाने में होने वाला काम। जब सब लोग Police थाने पहुँचे तो मोहन थानेदार के पास गया और उसे पूरा मामला बताया। उसने ये भी बताया कि वो अपनी शिकायत लिखित रूप में देना चाहता है। थानेदार ने बड़ी बेरुखी से कहा कि उसके पास छोटी छोटी शिकायतों की जाँच पड़ताल का समय नहीं है। मोहन ने अपने घाव भी दिखाए, लेकिन थानेदार पर कोई असर नहीं हुआ। मोहन हैरान था कि उसकी शिकायत आखिर दर्ज क्यों नहीं की जा रही थी। मोहन बाहर गया और अपने पड़ोसियों को बुलाकर अंदर ले आया। पड़ोसियों ने थानेदार को समझाया कि मोहन को उनकी आँखों के सामने पीटा गया है। अगर वे उसे न बचाते तो उसे बहुत ही गंभीर चोटें आती। उन्होंने मामला दर्ज करने पर ज़ोर दिया। अंततः थानेदार राज़ी हो गया। उसने मोहन को अपनी शिकायत लिखकर देने को कहा। थानेदार ने वादा किया कि अगले दिन एक हवलदार घटना की जाँच पड़ताल के लिए उनके यहाँ पहुंचेगा। पृष्ठ उनसठ। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर पीले रंग के एक बक्से में Police थाने में जो कार्रवाई हुई, उससे संबंधित आपसे बातचीत की गई है। Police थाने में जो भी हुआ, उसे एक नाटक के रूप में दिखाइए। फिर यह बताइए कि मोहन थानेदार या पड़ोसियों की भूमिका निभाते हुए आपको कैसा लगा? क्या थानेदार इस स्थिति को किसी अन्य तरीके से संभाल सकता था? राजस्व विभाग का काम। आपने पढ़ा कि मोहन और रघु में खेत की मेड़ को लेकर ज़बरदस्त लड़ाई हुई। क्या ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वो अपना मामला शांतिपूर्वक सुलझा लेते? क्या कोई ऐसे अभिलेख यानी Record होते हैं जिनसे यह पता चल जाए कि गाँव में किसके पास कौन सी Zameen है? चलिए पता करते हैं कि यह कैसे किया जाता है।
Zameen को नापना और उसका Record रखना Patwari का मुख्य काम होता है। अलग अलग राज्यों में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है। कहीं Patwari, कहीं Lekhpaal, कहीं कर्मचारी, कहीं ग्रामीण अधिकारी तो कहीं कानून गो कहते हैं। हम यहाँ Zameen का लेखा जोखा रखने वाले कर्मचारी के लिए Patwari शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रत्येक Patwari कुछ गांवों के लिए जिम्मेदार होता है। अगले पृष्ठ पर दिए गए नक्शे और उसके अनुसार बने खसरे यानी रजिस्टर के विवरण को देखिए। ये Patwari द्वारा रखा गया गाँव के लोगों की Zameen के Record का एक हिस्सा है। आमतौर पर पटवारियों के पास खेत नापने के अलग-अलग तरीके होते हैं। कई जगहों पर वो एक लंबी लोहे की जंजीर का इस्तेमाल करते हैं, इसे जरीब कहते हैं। अभी थोड़ी देर पहले जो आपको कहानी हमने सुनाई, उसमें Patwari मोहन और रघु के खेतों को नापकर ये देख सकता था कि वो गाँव के नक्शे से मेल खाता है कि नहीं। अगर वो नक्शे से मेल नहीं खाता तो उसको पता चल जाता है कि मेड़ खिसकाकर खेत की सीमा बदली गई है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें खेत के बाहर खड़ा एक Patwari दो व्यक्तियों से कुछ जानकारी हासिल करके उसे एक कागज़ पर लिख रहा है। Patwari किसानों से भूमि कर भी इकट्ठा करता है और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फ़सलों के बारे में जानकारी देता है। ये काम वो अपने रिकॉर्डों के आधार पर करता है। इसीलिए ज़रूरी है कि वो उनको समय-समय पर दुरुस्त करता रहे। किसान कई बार फ़सल बदल देते हैं, कुछ और उगाने लगते हैं या कोई कहीं कुआँ खोद लेता है। इन सब का हिसाब रखना सरकार के राजस्व विभाग का काम होता है। इस विभाग के वरिष्ठ लोग इस काम का निरीक्षण करते हैं। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे हरे रंग के बक्से में कुछ आवश्यक जानकारी दी गई है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो पता कीजिए आपके क्षेत्र का Patwari कितने गांवों के लिए Zameen के अभिलेख रखता है। गाँव के लोग Patwari से कैसे संपर्क करते हैं। पृष्ठ साठ।
Khasra कहलाने वाले इस Record में Patwari ने नीचे दिए गए Zameen के नक्शे के मुताबिक सूचनाएँ भरी हैं। इससे पता चलता है कि Zameen का कौन सा टुकड़ा किसके नाम है। इस Record और नक्शे को देखिए तथा मोहन और रघु की Zameen से संबंधित सवालों का जवाब दीजिए। Khasra पाँच, नंबर एक, क्षेत्र हेक्टेयर में शून्य दशमलव सात पाँच। Zameen मालिक का नाम, पिता, पति का नाम और पता। मोहन, वल्द राजाराम, गाँव अमरापुरा, Zameen का मालिक। यदि बटाई पर है तो दूसरे किसान का नाम और बटाई का हिस्सा। नहीं। इस साल जोती गई Zameen, फ़सल, सोयाबीन, क्षेत्र शून्य दशमलव सात पाँच हेक्टेयर। अन्य फ़सलें, रिक्त स्थान, परती Zameen, रिक्त स्थान, सुविधाएँ, रिक्त स्थान। नंबर दो, क्षेत्र हेक्टेयर में तीन दशमलव शून्य शून्य। Zameen मालिक का नाम, पिता, पति का नाम और पता, रघुराम वल्द रतनलाल, गाँव अमरापुरा, Zameen का मालिक। यदि बटाई पर है तो दूसरे किसान का नाम और बटाई का हिस्सा। नहीं। इस साल जोती गई Zameen. फ़सल, गेहूँ, क्षेत्र दो दशमलव सात पाँच हेक्टेयर। अन्य फ़सलें एक दशमलव सात पाँच। परती Zameen शून्य दशमलव दो पाँच। सुविधाएँ, कुआँ एक, चालू। नंबर तीन, क्षेत्र हेक्टेयर में छह दशमलव शून्य शून्य। Zameen मालिक का नाम, पिता, पति का नाम और पता। मध्य प्रदेश सरकारी घास का मैदान। यदि बटाई पर है तो दूसरे किसान का नाम और बटाई का हिस्सा। नहीं। इस साल जोती गई Zameen. फ़सल, रिक्त स्थान, क्षेत्र, रिक्त स्थान, अन्य फ़सलें, रिक्त स्थान, परती Zameen, रिक्त स्थान, सुविधाएँ, कुआँ एक, चालू, चारागाह। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे।
गाँव अमरापुर Patwari Record नंबर 16 है, दर्शाया गया है। ये पैमाने पर नहीं है। इस नक्शे के दाईं ओर एक तीर के ऊपर उत्तर दिशा लिखा हुआ है। इस नक्शे को समझने के लिए बाईं ओर नीचे चिन्ह दिखाए गए हैं, जिसमें खेतों की सीमा के लिए एक समानांतर रेखा दिखाई गई है। चारागाह को दिखाने के लिए Zameen पर घास प्रदर्शित की गई है। साथ ही दो सीधी चलने वाली रेखाओं के बीच छोटे-छोटे चिन्ह एक समान दूरी पर लगाकर कच्ची सड़क दिखाई गई है। कुएँ के लिए एक रेखा के ऊपर गोल निशान के बीच में एक बिंदु लगाया गया है। पक्की सड़क के लिए दो रेखाओं के बीच दो चिन्ह एक दूसरे से एक समान दूरी पर दिखाए गए हैं। पेड़ के लिए पेड़ की आकृति बनाई गई है। क, मोहन के खेत के दक्षिण में जो Zameen है, वो किसकी है? ख, रघु और मोहन की Zameen के बीच की सीमा पर निशान लगाइए। ग, खेत संख्या तीन को कौन इस्तेमाल कर सकता है? घ, खेत संख्या दो और तीन से संबंधित क्या-क्या जानकारी हमें मिल सकती है? पृष्ठ इकसठ। इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से में खेतों के नक्शे के Record के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। किसानों को अक्सर अपने खेत के नक्शे और Record की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए उनको कुछ शुल्क देना पड़ता है। किसानों को इसकी नकल पाने का अधिकार है। हालाँकि कई बार उनको ये Record आसानी से नहीं मिलते। लोगों को इसको हासिल करने में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। कई राज्यों में ये सारे Record कंप्यूटर में डालकर Panchayat के दफ्तर में रख दिए गए हैं ताकि वे आसानी से लोगों को उपलब्ध हो सकें और नई सूचनाओं के अनुसार नियमित रूप से दुरुस्त होते रहें।
आपको क्या लगता है कि किसानों को इस Record की ज़रूरत कब पड़ती होगी? नीचे दी गई स्थितियों को पढ़िए और उन मामलों को पहचानिए जिनमें Zameen के Record अनिवार्य होते हैं। ये भी बताइए कि वे किस लिए ज़रूरी हैं। एक किसान दूसरे किसान से Zameen खरीदना चाहता है। एक किसान अपनी फ़सल दूसरे को बेचना चाहता है। एक किसान को अपनी Zameen में कुआँ खोदने के लिए बैंक से कर्ज चाहिए। एक किसान अपने खेतों के लिए खाद खरीदना चाहता है। एक किसान अपनी Zameen अपने बेटे व बेटियों में बांटना चाहता है। भारत के सभी राज्य जिलों में बंटे हुए हैं। Zameen से जुड़े मामलों की व्यवस्था के लिए इन जिलों को और भी छोटे खंडों में बांट दिया जाता है। जिले के उपखंडों को कई नामों से जाना जाता है, जैसे तहसील, तालुका इत्यादि। सबसे ऊपर जिला अधिकारी होता है और उसके नीचे Tahsildaar होते हैं। उन्हें विभिन्न मामलों को निपटाना होता है। वे Patwari के काम का निरीक्षण करते हैं और यह सुनिश्चित करते हैं कि Record सही ढंग से रखे जाएँ और राजस्व यानी विभिन्न तरह के कर इकट्ठा होता रहे। वे ये भी देखते हैं कि किसानों को अपने Record की नकल आसानी से मिल जाए। वे विद्यार्थियों को ज़रूरत पड़ने पर जाति प्रमाण पत्र आदि भी जारी करते हैं। Tahsildaar के दफ्तर में Zameen से जुड़े विवाद के मामले सुने जाते हैं। एक नया कानून, हिंदू अधिनियम धारा 2005। जब हम उन किसानों के बारे में सोचते हैं जिनके पास Zameen है तो आमतौर पर हमारे ध्यान में पुरुष होते हैं। महिलाओं की हैसियत खेतों के काम में एक मददगार भर की मानी जाती है। उनके बारे में Zameen के मालिक के रूप में कभी नहीं सोचा जाता। अभी तक कई राज्यों में हिंदू औरतों को परिवार की Zameen में हिस्सा नहीं मिलता था। पिता की मृत्यु के बाद Zameen बेटों में बांट दी जाती थी। हाल ही में यह कानून बदला गया है। नए कानून के मुताबिक हिंदू परिवारों में बेटों, बेटियों और उनकी माँ को Zameen में बराबर हिस्सा मिलता है। ये कानून सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में भी लागू होगा।
इस कानून से बड़ी संख्या में औरतों को फ़ायदा होगा। उदाहरण के लिए सुधा एक खेतीहर परिवार की सबसे बड़ी बेटी है। वो शादीशुदा है और पास के गाँव में रहती है। अपने पिता की मृत्यु के बाद सुधा अक्सर खेती के काम में माँ का हाथ बटाने आती है। उसकी माँ ने Patwari से कहा कि Zameen पर अब बेटे के साथ-साथ उसका और दोनों बेटियों का नाम भी Record में आ जाए। पृष्ठ बासठ। सुधा की माँ बड़े आत्मविश्वास के साथ छोटे बेटे और बेटी की मदद से खेती का काम संभालती है। सुधा भी इसी निश्चिंतता में जी रही है कि ज़रूरत पड़ने पर वो अपने हिस्से की Zameen से काम चला सकती है। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें एक बाड़ के दूसरी तरफ़ एक घर बना हुआ है। उस घर के बाहर दो पुरुष खड़े हैं। बाड़ के इस तरफ़ दो महिलाएँ खड़ी हैं। इस चित्र के शीर्षक में लिखा है, एक बिटिया की चाह। विरासत में मिला यह घर पापा को अपने पिता से। यही घर मिलेगा मेरे भैया को मेरे पिता से। पर मैं और मेरी माँ, हमारा क्या? बता दिया गया है मुझे, पिता के घर में हिस्से की बात औरतें नहीं किया करती। लेकिन मुझे चाहिए एक घर अपना, बिल्कुल मेरा अपना। नहीं चाहिए दहेज में रेशम और सोना। स्रोत reflections on my family, Anjali Monteiro, TISS, Mumbai. इस पृष्ठ पर नीचे पीले रंग के बक्से में सार्वजनिक सेवाओं के बारे में महत्वपूर्ण सूचना दी गई है। अन्य सार्वजनिक सेवाएँ, एक सर्वेक्षण। इस पाठ में हमने सरकार के कुछ प्रशासनिक कार्यों के बारे में पढ़ा, खासकर ग्रामीण क्षेत्र के संदर्भ में। पहला उदाहरण कानून व्यवस्था बनाए रखने के बारे में था और दूसरा Zameen के अभिलेखों की व्यवस्था के बारे में। पहले मामले में हमने Police की भूमिका का परीक्षण किया और दूसरे में Patwari की भूमिका का। इनके काम का विभाग के अन्य लोगों द्वारा निरीक्षण किया जाता है, जैसे Police अधीक्षक या Tahsildaar. हमने ये भी देखा कि लोग कैसे इन सुविधाओं का इस्तेमाल करते हैं और उन्हें किस तरह की समस्याएँ आती हैं। इन सेवाओं का उपयोग कानूनों के अनुसार होना चाहिए।
आपने संभवतः सरकार के अन्य विभागों द्वारा दी जा रही सार्वजनिक सेवाओं को देखा होगा। अपने गाँव या क्षेत्र के लिए दी जा रही सार्वजनिक सेवाओं की एक सूची बनाइए। दुग्ध उत्पादक समिति, राशन की दुकान, बैंक, Police Thana, बीज और खाद के लिए कृषक समिति, डाक बंगला, आंगनवाड़ी, बालवाड़ी, सरकारी स्कूल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, अस्पताल इत्यादि। तीन सार्वजनिक सेवाओं पर जानकारी इकट्ठी कीजिए और अपनी अध्यापिका के साथ चर्चा कीजिए कि इनकी कार्यप्रणाली में कैसे सुधार किया जा सकता है। आपके लिए एक उदाहरण आगे दिया जा रहा है। पृष्ठ तिरसठ। सार्वजनिक सभा। राशन की दुकान। आपने उनके काम के बारे में क्या देखा? ये दुकान खुली हुई थी। तीन लोग आए, उनके पास पीले रंग के कार्ड थे। सबने चावल और चीनी खरीदी, मिट्टी का तेल मिला नहीं। नियंत्रण में आने वाले क्षेत्र, ये दो गांवों के लिए है। इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए उनको क्या करने की ज़रूरत है? उनको राशन कार्ड की ज़रूरत है। ये तहसील के दफ्तर में बनाया जाता है। जो ये सब प्रदान करते हैं, उनकी समस्याएँ। मिट्टी के तेल की आपूर्ति पूरी नहीं है। लोगों की समस्याएँ। चावल बड़ा खराब आता है, मिट्टी का तेल तो कभी मिलता ही नहीं। क्या सुधार किए जा सकते हैं? अच्छा चावल आए, मिट्टी का तेल मिले, राशन की दुकान रोज खुले। इसी तरह स्वास्थ्य केंद्र और दुग्ध उत्पादक समिति के बारे में आप चर्चा करें। पृष्ठ चौसठ। अभ्यास एक। Police का क्या काम होता है? दो। Patwari के कोई दो काम बताइए। तीन। Tahsildaar का क्या काम होता है? चार। एक बिटिया की चाह कविता में किस मुद्दे को उठाने की कोशिश की गई है? क्या आपको यह मुद्दा महत्वपूर्ण लगता है? क्यों? पाँच। पिछले पाठ में आपने Panchayat के बारे में पढ़ा। Panchayat और Patwari का काम एक दूसरे से कैसे जुड़ा हुआ है?
छह, किसी Police थाने जाइए और पता कीजिए कि यातायात नियंत्रण, अपराध रोकने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए Police क्या करती है, खासकर त्योहार या सार्वजनिक समारोहों के दौरान। सात, एक जिले में सभी Police थानों का मुखिया कौन होता है, पता करें। आठ, चर्चा कीजिए कि नए कानून के तहत महिलाओं को किस तरह फायदा होगा। नौ, आपके पड़ोस में क्या कोई ऐसी औरत है जिसके नाम Zameen जायदाद हो? यदि हां, तो उसे ये संपत्ति कैसे प्राप्त हुई? इसी के साथ नौ अध्यायों की इस पुस्तक का छठा अध्याय यहां समाप्त हुआ। वाचन बाबला कोछड़, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.